हेलो दोस्तों, मैं Raushan Kumar आप सभी दोस्तों को gyaani pappa YouTube channel में स्वागत करता हूं। आज मैं आप सभी लोगों के लिए 10 काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार और funny funny facts लाया हूं, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा एंटरटेन भी करेंगे और आपके नॉलेज को भी बढ़ाएंगे। तो बने रहें इस वीडियो के अंत तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सोने में तो भाई सबको मज़ा आता है। कोई खराटा लेकर सोता है तो कोई सोने की जगह टांग उठाकर नाचता है।
नाचेंगे सारी सारी रात टांग उठा के।
लेकिन क्या आपने कभी नोटिस किया है कि आप रात में कितने बार करवटें लेते हैं?
नहीं।
तो चलिए मैं बताता हूँ। एक आम इंसान रात में लगभग 40 बार करवटें लेता है। अब आप हमें बताओ कि आप रात में सोते टाइम कितने बार करवटें लेते हैं। अगर आप कोई भी फैसले लेने में कछुए की तरह स्लो हो तो टेंशन मत लो, मैं बताता हूँ कि आप सबसे तेज़ी से किस टाइम फैसले ले सकते हो। तो आप सबसे तेज़ी से उस समय फैसले ले सकते हो जब आप वीडियो गेम खेल रहे होते हो। लोग अक्सर टॉयलेट सीट को ही सबसे गंदा मानते हैं। उन्हें लगता है कि टॉयलेट सीट ही सबसे ज़्यादा बैक्टीरिया वाला प्लेस है और इसी कारण वो हर वीक हार्पिक का उपयोग करते रहते हैं। लेकिन उस फोन का क्या भाई, कभी कभी हार्पिक का इस्तेमाल अपने फ़ोन पे भी कर लिया करो, क्योंकि फ़ोन पर टॉयलेट सीट से 10 गुना ज़्यादा बैक्टीरिया और कीटाणु रहते हैं। तो भाई अपने जानू सोना को वीडियो कॉल पर किस करने से पहले हार्पिक का इस्तेमाल जरूर करें। gyaani pappa द्वारा जनहित में जारी। ऐसे शायद हार्पिक की यूज करने से आपके फ़ोन खराब हो सकते हैं, इसलिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक चैनल का लिंक दे रहा हूं जो आपको बहुत ही कमाल कमाल के गैजेट्स के बारे में बताएगा, जैसे कि ऐसा गैजेट जो आपके फ़ोन को सैनिटाइज कर देता है। तो उस चैनल को भी Subscribe कर लेना। एक फैक्ट है कि जो लोग ज़्यादा सोचते हैं वो ज़्यादा तनाव में रहते हैं और अपने आप को अकेला महसूस करते हैं। इसलिए भाई ज़्यादा मत सोचा करो, क्योंकि मेरे दोस्त परखोगे तो पूरी दुनिया पराई है और समझोगे तो सारे अपने हैं। तो ज़्यादा मत सोचो। अगर फिर भी सोचना चाहते हो तो कुछ इनोवेटिव आइडियाज़ के बारे में सोचो। मिनेसोटा यूएस का एक स्टेट है, वहाँ पर एक बहुत ही अजीब सा रूल है। वह रूल यह है कि आप एक ही रस्सी पर जनाना और मर्दाना यानी लेडीज और जेंट्स के चड्डी नहीं टांग सकते हो।
क्या बोला तूने?
अब मुझे तो नहीं पता यह रूल क्यों है, शायद वहाँ की गवर्नमेंट को डर हो कि कहीं दोनों की चड्डी आपस में एक्सचेंज ना हो जाए। बाय the way अच्छा आइडिया नहीं है। एक हैक है जो कि बिलीव करने लायक तो नहीं है, लेकिन यह प्रूवन हैक है कि यदि फ्रिज में ठंडे और गर्म पानी की दो अलग अलग ट्रे रखी जाए तो गर्म पानी वाली ट्रे में जल्दी बर्फ जम जाएगी और इस इफेक्ट को मपेम्बा इफेक्ट कहते हैं। तो इस तरह के और भी मजेदार facts को पढ़ने के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए। वहाँ पर हम डेली 5 से 10 पोस्ट, क्यूज, पोल्स और आपके क्वेश्चंस को पिक करते हैं। हर कंट्री में कुछ न कुछ फनी मिथ होती ही है, लेकिन नॉर्वे अलग ही लेवल पर है। ध्यान से सुनिएगा, हंसिएगा मत। नॉर्वे में क्रिसमस के शाम को लोग झाड़ू को छुपा कर रख देते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों करते हैं लोग? चलिए मैं बताता हूँ। वहाँ के लोगों का ऐसा मानना है कि इस दिन चुड़ैल घूमने निकलती है और कहीं वो झाड़ू चुरा कर ना ले जाए, इसलिए वो झाड़ू छुपा कर रखते हैं उस दिन।
अरे भाई वो चुड़ैल है, उसे बड़े बड़े काम करने होते हैं, ये छोटे मोटे काम नहीं करती वो।
वो स्त्री है, वो कुछ भी कर सकती है।
ऐसे तो महिलाएं हमेशा से मर्दों की बात पर शक करती रहती है, उन्हें लगता है कि वो झूठ बोल रहे हैं, और यह बात सच भी है क्योंकि पुरुष दिन भर में 6 बार झूठ बोलते हैं, जो कि महिलाओं के झूठ से 2 गुना से भी अधिक है। लोग अपने बारे में अच्छा सुनने पर शक करते हैं। आज तुम बहुत हैंडसम लग रहे हो, तुम हमसे मेरा नोटबुक मांगने आई हो ना? और वही अपने बारे में बुरा सुनने पे तुरंत यकीन कर लेते हैं।
आ कह दे नौटंकी वाली से।
ये बुड्ढा नौटंकी वाला किसको बोला? हमरा के।
अरे तू बुढ़वा केकरा के कहले?
तो चलिए हमारा अंतिम फैक्ट है वॉलमार्ट और हार्वर्ड से रिलेटेड, पर आप उससे पहले प्लीज इस चैनल को Subscribe कर दीजिए। अगर आप वॉलमार्ट में जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उससे अच्छा है कि आप हार्वर्ड में डिग्री के लिए अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि मेरे भाई हार्वर्ड में एडमिशन परसेंटेज रेट 4.5% है, वहीं वॉलमार्ट में जॉब के लिए सिलेक्शन होने का रेट सिर्फ 2.6% ही है। तो सोच लीजिए आपको किधर जाना है। तो आज के लिए हमारा सफ़र यहीं तक था। ऐसे आप हमारे चैनल पे जाकर और भी वीडियोस देख सकते हैं। तो आप हमें कमेंट में बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।